हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग करने जा रहे हैं द Respiratory System. ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट सिस्टम है ह्यूमंस के अंदर और इसके साथ ही जो क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में वो भी कई सारे आते हैं इस चैप्टर से। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले द नीड फॉर रेस्पिरेशन। हम लोग जानते हैं इसके बारे में कि रेस्पिरेशन से हमारे बॉडी को एनर्जी मिलता है। ब्रीदिंग और रेस्पिरेशन के बीच का डिफरेंस भी आपने पढ़ा है क्लास टेन में कि ब्रीदिंग एक फिजिकल प्रोसेस है जबकि रेस्पिरेशन एक कंप्लीट केमिकल प्रोसेस होता है। रेस्पिरेशन के लिए जो बेसिक फॉर्मूला हम कह सकते हैं या जो बेसिक इक्वेशन है वो ये है। ये आप देखेंगे तो फोटोसिंथेसिस का उल्टा है, बस यहाँ पर वाटर का अमाउंट थोड़ा चेंज रहता है। तो आप इस तरह से इसे याद रख सकते हैं। इसके साथ ही कुछ और भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि रेस्पिरेशन के बारे में आपको याद रखनी चाहिए। ये सेल्यूलर और टिश्यू लेवल पर होता है, जिसे सेल्यूलर और टिश्यू रेस्पिरेशन कहते हैं। ये एक सीरीज ऑफ केमिकल स्टेप्स में होता है, एक सिंगल स्टेप में नहीं। ऊपर की जो रिएक्शन थी वो नेट रिएक्शन थी। जो इसके स्टेप्स होते हैं उसके बारे में हम लोग थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे, वो किस किस सेल्स में या किस किस पार्ट ऑफ सेल में होता है। उसके साथ ही एक एंजाइम चाहिए होता है इसे ब्रेक डाउन के लिए। हम लोग जानते हैं एंजाइम्स इंपॉर्टेंट होते हैं कई सारे केमिकल रिएक्शंस के लिए जो हमारे बॉडी के अंदर हो रहे हैं। इसके साथ ही एनर्जी जो लिबरेट होता है वो एटीपी के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। एटीपी को एनर्जी करेंसी भी कहा जाता है। जिस तरह से हम लोग अलग-अलग करेंसीज को अपनी डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं, वैसे ही एटीपी को हम लोग एनर्जी की करेंसी कह सकते हैं, जिस करेंसी में अलग-अलग प्रोसेसेस जो हमारी बॉडी के या फिर किसी भी ऑर्गेनिज्म के बॉडी के अंदर होते हैं उसे काम में लाया जाता है। एटीपी का फुल फॉर्म आपको पता है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। अगला है the essential step of cellular respiration are same in plants and animals. तो प्लांट्स में ऐसा नहीं है कि बहुत कुछ डिफरेंट होता है रेस्पिरेशन में। प्लांट्स में भी जो मेजर स्टेप्स पाए जाते हैं रेस्पिरेशन के वो सेम होते हैं। एनिमल्स को ज़्यादा एनर्जी चाहिए, इसके बारे में भी आपने क्लास टेंथ में पढ़ा है कि क्योंकि एनिमल्स मोटाइल होते हैं, मतलब एनिमल्स मूव करते हैं जनरली, तो ये देखा जाता है कि एनिमल्स को ज़्यादा एनर्जी चाहिए होती है। इसके साथ ही उन्हें च्यू करना होता है फूड, उन्हें अलग-अलग प्रोसेसेस करने होते हैं जो कि प्लांट्स के मुकाबले थोड़े ज़्यादा होते हैं, थोड़े ज़्यादा मूवमेंट भरे, थोड़े ज़्यादा एनर्जी खर्च होने वाले। इसीलिए ये देखा जाता है कि एनिमल्स में जो एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है वो प्लांट्स के मुकाबले थोड़ी ज़्यादा होती है। बर्ड्स और मैमल्स को थोड़ी और एनर्जी चाहिए होती है। जैसा हम लोग जानते हैं बर्ड्स और मैमल्स वार्म ब्लडेड होते हैं, मतलब इनके ब्लड की जो टेम्परेचर होती है वो बाहर के टेम्परेचर के इरेस्पेक्टिव अपने ही मेंटेन्ड रहती है। इसीलिए बर्ड्स और मैमल्स को थोड़ी एनर्जी इस टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए भी चाहिए होती है। शिवरिंग और क्लैटरिंग ऑफ टीथ एक इमरजेंसी एक्टिविटी है जो कि एक्स्ट्रा हीट प्रोड्यूस करने के काम आती है। ये चीज़ आप जानते ही हैं कि जब ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो उसमें हम लोग जनरली देखते हैं कि शिवरिंग होने लगती है और दांत कटकटाना जिसे कहते हैं क्लैटरिंग ऑफ टीथ, तो ये सारी एक्टिविटीज़ होने लगती हैं बॉडी के अंदर थोड़ी एक्स्ट्रा हीट प्रोड्यूस करने के लिए।
उसके बाद है ग्लूकोज का कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है रेस्पिरेशन के लिए। अगर हमारे बॉडी में डायरेक्टली कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट ना भी हो ग्लूकोज देने के लिए, तो हमारी बॉडी प्रोटीन्स और फैट्स को ब्रेक करने लगती है ग्लूकोज के लिए। प्रोटीन्स और फैट्स के ब्रेक करने पे जाहिर है कि थोड़ा इनएफिशिएंट होता है वो प्रोसेस, वो उतना ज़्यादा ग्लूकोज नहीं दे पाता जितना कार्बोहाइड्रेट्स डायरेक्टली दे सकता है। तो वो सारी चीज़ें भी हमें ध्यान में रखनी होती हैं। बस ये याद रखें कि ग्लूकोज के अलावा कोई और सब्सटेंस नहीं है जिससे हमारी बॉडी रेस्पिरेशन कर सके पूरी तरह से। उसके बाद है जो दो तरह के रेस्पिरेशन होते हैं, इसके बारे में भी हम लोग जानते हैं, एरोबिक और एनारोबिक। एरोबिक रेस्पिरेशन जनरली देखा जाता है एयर की प्रेजेंस में और एनारोबिक एयर के एब्सेंस में, या फिर एयर ज़रूरी नहीं होती है उस रेस्पिरेशन को करने के लिए। उसके बाद है कि एनारोबिक रेस्पिरेशन में जो हमारे मसल्स में होता है उसमें लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस होता है। इसे ऑक्सीजन डेट की तरह भी माना जा सकता है। देखा क्या जाता है कि जब हमारे मसल की एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं तो वहाँ पर बहुत अच्छे अमाउंट में ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं हो पाती और वहाँ पर हमारे मसल्स एनारोबिक रेस्पिरेशन कर लेते हैं ऑक्सीजन के एब्सेंस में, और उसके कारण लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस हो जाता है। ये लैक्टिक एसिड हमें प्रॉब्लम्स भी कर सकता है, क्रैम्प्स आने लगते हैं इनकी अगर बहुत ज़्यादा अमाउंट में ये स्टोर हो जाए। जैसे जैसे फिर ऑक्सीजन वापस आता है तो ये लैक्टिक एसिड को हम लोग कन्वर्ट कर लेते हैं और वहाँ पर हम लोग इसे एक ऑक्सीजन डेट की तरह मान सकते हैं। उसके बाद है कि कौन-कौन से स्टेप्स होते हैं रेस्पिरेशन में। तो जो एरोबिक रेस्पिरेशन एनिमल्स में पाई जाती है उसका यहाँ पर एक इक्वेशन लिखा हुआ है। आपको अमाउंट ऑफ एनर्जी याद रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, अगर आप याद रख पाते हैं तो अच्छी बात है, आ, वैसे आ, ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद है कि इस इक्वेशन को एटीपी के फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, तो ये चीज़ आप याद रख लें कि ये 38 एटीपी को प्रोड्यूस करता है, क्योंकि यहाँ पर हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं किलो कैलोरीज को एटीपी में, तो ये चीज़ हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद है कि एनारोबिक रेस्पिरेशन जो एनिमल्स में होती है वो कैसे होती है, तो ये एनारोबिक रेस्पिरेशन का इक्वेशन है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी कम अमाउंट ऑफ एनर्जी प्रोड्यूस होती है और उसके साथ ही लैक्टिक एसिड भी प्रोड्यूस हो जाता है। मतलब ये एक आइडियल प्रोसेस नहीं है हमारी बॉडी के लिए। हमारी बॉडी सिर्फ इमरजेंसी में इसे काम में लाती है, क्योंकि उतने ही ग्लूकोज को यूज़ करके पहले तो कम एनर्जी मिल रही है और दूसरा एक अनवांटेड सब्सटेंस भी प्रोड्यूस हो जा रहा है हमारी बॉडी में। उसके बाद है कि ये स्लो प्रोसेस भी है, इसमें CO2 प्रोड्यूस नहीं होती, एनर्जी पर मोल बहुत ही कम होती है जैसा हमने ऊपर के मुकाबले देखा। यहाँ पर एक डिफरेंस यहाँ पर दिया गया है प्लांट्स और एनिमल्स के बीच में जो एनारोबिक रेस्पिरेशन का डिफरेंस होता है। तो ये चीज़ आप देख सकते हैं कि प्लांट्स में जब एनारोबिक रेस्पिरेशन होता है तो वहाँ हमें इथेनॉल और CO2 मिलता है। इथेनॉल जानते हैं हम लोग कि ये प्रोसेस जो यूज़ होता है वो अल्कोहल के प्रोडक्शन में भी लाया जाता है, जहाँ पर प्लांट्स की एनारोबिक रेस्पिरेशन कराकर वहाँ इथेनॉल प्रोड्यूस किया जाता है।
यहाँ एनिमल्स में जैसा हमने देखा लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस होता है और CO2 का प्रोडक्शन नहीं होता। यहाँ पर हीट एनर्जी जो रिलीज होती है वो ज़्यादा होती है, जबकि एनिमल्स वाले रेस्पिरेशन में, एनारोबिक रेस्पिरेशन में हीट एनर्जी काफ़ी कम प्रोड्यूस होती है। CO2 के कारण फोमिंग हो जाती है। ये चीज़ एक डिफ्रेंशिएट करने का हम लोग तरीका बोल सकते हैं, एक मेथड बोल सकते हैं कि जब वहाँ पर CO2 produce होता है तो वहाँ पर फोमिंग हो जाती है, मतलब फोम का प्रोडक्शन हो जाता है, जबकि एनारोबिक रेस्पिरेशन जो एनिमल्स में होती है वहाँ ऐसी चीज़ें देखने को नहीं मिलती। उसके बाद है रेस्पिरेशन के पार्ट्स क्या क्या हैं। जैसा मैंने आपको बताया, ब्रीदिंग और रेस्पिरेशन के बीच में डिफरेंस हमने पढ़ा है। रेस्पिरेशन के ही प्रोसेस के बीच में एक पार्ट होता है ब्रीदिंग, जो कि सबसे पहला प्रोसेस होता है जहां पर हम लोग ऑक्सीजन की इंटेक करते हैं और CO2 को बाहर निकालते हैं। उसके बाद ये जो ऑक्सीजन हमारे लंग्स में अब्जॉर्ब होता है, उस ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट किया जाता है, जिसे गैसियस ट्रांसपोर्ट कहते हैं। ये हीमोग्लोबिन के साथ, जो कि आरबीसी में प्रेजेंट होता है, एक कंपाउंड बना लेता है। ये अनस्टेबल कंपाउंड है, ऑक्सी हीमोग्लोबिन अनस्टेबल है, इसीलिए जब भी ये किसी ऑक्सीजन डेफिशिएंट सेल या टिश्यू के पास जाता है तो वहाँ पर ये ब्रेक डाउन कर देता है और इसके ब्रेक होने से ऑक्सीजन उस सेल या टिश्यू को मिल जाती है। यहाँ पर एक और चीज़ याद रखने वाली है कि अगर हम कार्बन मोनोऑक्साइड का इंटेक कर लेते हैं ब्रीदिंग के दौरान तो वहाँ पर एक स्टेबल कंपाउंड बन जाता है, और जैसा हम लोग जानते हैं कि अगर एक कंपाउंड स्टेबल है तो उसे ब्रेक करना बहुत ही मुश्किल है, और उसके कारण जो हीमोग्लोबिन हमारे बॉडी में प्रेजेंट है वो इनएफेक्टिव हो जाता है, मतलब उसका यूज़ नहीं बच जाता क्योंकि वो बाद में फिर ऑक्सीजन नहीं उठा पाएगा। इसीलिए हम कहते हैं कि कार्बन मोनोऑक्साइड के इन्वायरमेंट में अगर हम या फिर एटमॉस्फेयर में अगर बहुत देर तक ब्रीदिंग कर लें तो हमें बेहोशी या फिर इवन डेथ भी आ सकती है। उसके बाद है कि बाइकार्बोनेट्स के फॉर्म में कार्बन डाइऑक्साइड जो ट्रांसपोर्ट होता है ब्लड में वो दो तरीके से होता है। बाइकार्बोनेट्स के फॉर्म में जो कि प्लाज्मा में डिसॉल्व हो जाते हैं और कार्ब अमीनो हीमोग्लोबिन बनाकर आरबीसीज के साथ। उसके बाद है टिश्यू रेस्पिरेशन। ये टर्मिनल ब्लड वेसल्स जो कि कैपिलरीज होती हैं वो ऑक्सीजन को बॉडी सेल्स या टिश्यूज में डिलीवर कर देती हैं, जहां ऑक्सीजन डिफ्यूज कर जाता है उनके थिन वॉल से। जैसा हम लोग जानते हैं कैपिलरीज की वॉल्स काफ़ी थिन होती हैं और इसीलिए वहां पर डिफ्यूजन के थ्रू वो ऑक्सीजन अंदर की तरफ चला जाता है। वहां पर कार्बन डाइऑक्साइड पिक कर लेती है ये कैपिलरीज और वहां से हम लोग जानते हैं कि वेन्स में जाकर ये मर्ज कर जाती हैं और वहां से कार्बन डाइऑक्साइड वापस हार्ट में आता है और फिर हार्ट से लंग्स में जाकर वहाँ से बाहर ब्रीद आउट कर दिया जाता है। उसके बाद है सेलुलर रेस्पिरेशन। तो कॉम्प्लेक्स केमिकल चेंज जो होता है सेल के अंदर वो सेलुलर रेस्पिरेशन कहलाता है। हम लोग सेलुलर रेस्पिरेशन के बारे में नीचे थोड़ा सा पढ़ेंगे। यहाँ हम लोग देख सकते हैं किस मेथड से ये ट्रांसपोर्ट हो रहा है, तो वो चीज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है आपको याद रखने वाली कि सेल के अंदर रेस्पिरेशन किस स्टेप में होता है। तो पहला स्टेप है ग्लाइकोलाइसिस, जहाँ पर ग्लूकोज का ब्रेकडाउन किया जाता है और ये स्टेप साइटोप्लाज्म में होता है जो कि माइटोकॉन्ड्रिया के बाहर होता है। जैसा हम जानते हैं कि साइटोप्लाज्म के अंदर ये स्टेप देखा जाता है। यहाँ पर पायरुविक एसिड में ब्रेकडाउन कर दिया जाता है जो कि इथेनॉल में ब्रेक करता है प्लांट्स में और लैक्टिक एसिड में एनिमल्स में। लैक्टिक एसिड जब एनारोबिक रेस्पिरेशन हो रही होती है तो जो लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन होता है वो इसी साइटोप्लाज्म में ही हो जाता है, जबकि एरोबिक रेस्पिरेशन के केस में वो दूसरा प्रोसेस होता है जिसके बारे में हम लोग क्रेब्स साइकिल में पढ़ेंगे। उसके बाद ये एनारोबिक होता है, पहला स्टेप इसका, पहले स्टेप में ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं होती और यहाँ पर काफ़ी कम एनर्जी रिलीज होती है। अगला स्टेप जो क्रेब्स साइकिल है वो मेजर सोर्स ऑफ एनर्जी है हम लोग कह सकते हैं ग्लूकोज से। होता क्या है कि ये स्टेप माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है, इसे ऑक्सीजन चाहिए होती है और यहाँ पर पायरुविक एसिड या लैक्टिक एसिड को तोड़कर एटीपी और CO2 बनाया जाता है। जो H plus ions release होते हैं वो H2O के थ्रू, जो कि ऑक्सीजन हमने लिया था अंदर, वो H2O के फॉर्म में H2O का फॉर्मेशन करते हुए बाहर निकाल दिए जाते हैं। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस होती है, ये चीज़ आपको याद रखने वाली चीज़ है। ओ, आ, यहाँ पर मतलब आपने समझ ही लिया होगा कि H plus का मेन फंक्शन क्या है, तो वो वाटर के मतलब O2 का जो मेन फंक्शन क्या है तो वो H plus ions को हटाने के काम में आता है। उसके बाद है रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स, जो ब्रीदिंग का प्रोसेस है उसके बारे में हम लोग थोड़ा पढ़ते हैं। सबसे पहला इसमें जो हमारे हम इनकाउंटर करते हैं या फिर जब एयर हम लोग अंदर लेते हैं तो जो सबसे पहला ऑर्गन आता है वो है नोज़। नोज़ का जो एक्सटर्नल पार्ट होता है वो नॉस्ट्रल्स के फॉर्म में प्रेजेंट होता है, जो कि दो होते हैं नंबर में। ये एक कार्टिलेजिनस सेप्टम से सेपरेटेड रहते हैं। सेप्टम का नाम याद रखने की आपको ज़रूरत नहीं है, अभी के लिए बस आप याद रखें कि दोनों नॉस्ट्रल्स के बीच में कार्टिलेज का सेप्टम प्रेजेंट होता है। इसके अंदर हेयर्स प्रेजेंट होते हैं जो कि लार्ज पार्टिकल्स को अंदर जाने से रोकते हैं। The two nostrils open in a pair of nasal chambers. इसके अंदर नॉस्ट्रल्स के अंदर एक नेजल चेम्बर होता है। यहाँ पर आप डायग्राम में देख सकते हैं कि यहाँ नेजल चेम्बर वाला रीजन यहाँ पर प्रेजेंट होता है नॉस्ट्रल्स के अंदर आके। उसके बाद है कि नॉस्ट्रल का फंक्शन क्या है। आपको मेजरली जो यहाँ पर पार्ट्स के बारे में याद रखना है वो ये है कि उनके फंक्शंस क्या हैं, उनका फॉर्मेशन कैसे होता है और उनके अलग-अलग उन पार्ट्स के अंदर जो अलग-अलग चीज़ें प्रेजेंट है उनका क्या काम है। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि पहला काम जो इसका है वो वार्म करता है एयर को, इसके साथ ही ये मॉइस्चर ऐड करता है एयर में और हार्मफुल पार्टिकल्स को नोज़ में ही इंट्रैप कर लिया जाता है म्यूकस के द्वारा। म्यूकस हम लोग जानते हैं कि म्यूकस सेल्स, म्यूकस मेम्ब्रेन एक प्रेजेंट होती है, तो ये मेम्ब्रेन हमारे Respiratory System में भी प्रेजेंट होती है हार्मफुल पार्टिकल्स को ट्रैप करने के लिए।
ब्रीद आउट नोज़ करते हैं, इसीलिए हमें कहा जाता है कि जब हम लोग ब्रीदिंग कर रहे हैं तो नोज़ के थ्रू करना चाहिए, क्योंकि जो ये तीनों फंक्शंस हैं जो कि ट्रैप करने वाला, आपने देखा होगा कि कभी-कभी जब हम बहुत ज़्यादा फिजिकल एक्सरसाइज कर लेते हैं तो हम मुंह के थ्रू भी, मतलब माउथ के थ्रू भी एयर अंदर लेने लगते हैं, तो वो चीज़ हमारे बॉडी के लिए हार्मफुल हो सकती है, क्योंकि वहाँ से कई सारे अनवांटेड सब्सटेंसेज एंटर कर सकते हैं हमारे बॉडी के अंदर। इसके साथ ही जो अलग-अलग मतलब वार्म करने से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी कुछ-कुछ मर जाते हैं, तो वो सारी चीज़ें भी नहीं हो पाती हैं। इसीलिए एडवाइस किया जाता है कि आप कोशिश करें कि नॉस्ट्रल्स के ही थ्रू जितना ज़्यादा हो सके ब्रीदिंग किया जाए। उसके बाद है कि नोज़ की एक फंक्शन स्मेल भी है, इसके बारे में आप लोग जानते हैं कि यहाँ पर रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं जो कि हमारे स्मेल के सेंस को एक्टिवेट करते हैं हमारे ब्रेन के अंदर जाकर। उसके बाद है the pharynx. Pharynx nasal chamber से आगे बढ़ते हुए, जब हम लोग आगे बढ़ते हैं नेजल चेम्बर के बाद तो हमें फेरिंग्स देखने को मिलता है। ये माउथ के पीछे सिचुएटेड होता है। ये एयर और फूड का एक कॉमन पासेज है। ये चीज़ आपको याद रखना है कि फेरिंग्स में आप, अगर आपसे पूछा जाए कि फूड और एयर के लिए कॉमन पासेज कौन सा है हमारी बॉडी में, तो यहाँ पर आप ये पार्ट को याद रखें कि फेरिंग्स ही वो पासेज होता है। इसके साथ ही ये एक ट्रेकिया में खुलता है और फूड पाइप में। फूड पाइप ईसोफेगस के नाम से जाना जाता है और ट्रेकिया को विंड पाइप भी कहा जाता है। यहाँ पर होता क्या है कि एक फ्लैप प्रेजेंट होता है जिसे एपिग्लॉटिस कहा जाता है। एपिग्लॉटिस क्या करता है कि जो हमारे विंड पाइप के एंट्रेंस है उसे गार्ड करके रखता है। जब हम लोग फूड को स्वॉलो करते हैं तो ये एपिग्लॉटिस हमारे विंड पाइप को बंद कर देता है ताकि फूड गलती से भी हमारे Respiratory System में, मतलब हमारे विंड पाइप के अंदर न चला जाए। यहाँ पर आप देखेंगे कभी-कभी हमें, अगर हम खाना खाते वक्त बात करने लगते हैं या फिर हमें छींक वगैरह आ जाती है तो हमें चोकिंग होने लगती है। वो इसीलिए होता है क्योंकि आपका अगर कोई छोटा मोटा फूड पार्टिकल आपके विंड पाइप के अंदर चला जाता है तो वो चोकिंग की कंडीशन को अराइज कर देता है और इनकम्प्लीट क्लोजर के कारण कफ भी होने लगता है। वो चीज़ आपने एक्सपीरियंस की होगी, अगर आपने कभी खाना खाते वक्त बात करने की कोशिश आप करते हैं तो वहाँ पर काफ़ी दिक्कतें आ सकती हैं। उसके बाद है लैरिंग्स। लैरिंग्स वॉइस बॉक्स भी कहलाता है, इसे एडम्स एप्पल भी कहा जाता है। जब आप देखेंगे कि मेल्स में यहाँ पर थोड़ा सा उठा हुआ रहता है आपके वॉइस बॉक्स के पास और इसे ही लैरिंग्स कहा जाता है। ये एक हॉलो कार्टिलेजिनस स्ट्रक्चर है जो कि हमारे विंड पाइप के शुरुआत में लोकेटेड होता है। ये आप फील कर सकते हैं जब आप किसी भी चीज़ को स्वॉलो करते हैं तो आप ये खुद ट्राई करके देख सकते हैं कि आप यहाँ पर हाथ रखें और इस तरह से स्वॉलो करने की कोशिश करें तो आपको दिखेगा कि यहाँ पर एक मूवमेंट हो रही है ऊपर और नीचे, तो वही जहाँ पर मूवमेंट होती है उसे ही ये पार्ट कहा जाता है। उसके बाद लैरिंग्स में दो लिगामेंट्स होते हैं जो कि वोकल कॉर्ड्स कहलाते हैं। वोकल कॉर्ड्स हमारे रेस्पिरेशन में हेल्प नहीं करते, बल्कि हमारा जो वॉइस प्रोडक्शन है, मतलब जो हमारा साउंड हम लोग प्रोड्यूस करते हैं, उसमें ये वॉइस बॉक्स की तरह काम आते हैं और इसीलिए लैरिंग्स को वॉइस बॉक्स भी कहा जाता है। एडजस्ट करके इस उन दोनों कार्टिलेज के बीच के डिस्टेंस को हमारे वॉइस के पिच वगैरह को चेंज किया जा सकता है। उसके बाद है ट्रैकिया। तो ट्रैकिया को विंड पाइप भी कहा जाता है, जैसा हमने ऊपर देखा था। लैरिंग से ये इमर्ज होता है। यहाँ पर सी शेप्ड रिंग्स होते हैं कार्टिलेज के। ये चीज़ आपको याद रखने की ज़रूरत है क्योंकि ईसोफेगस में ये रिंग्स प्रेजेंट नहीं होते। तो जब वहाँ से खाना पास नहीं हो रहा होता तो फूड पाइप कोलैप्स कर जाती है अंदर की तरफ, लेकिन हम इस ट्रैकिया को, मतलब हमारे विंड पाइप को कोलैप्स होने नहीं दे सकते क्योंकि हो सकता है ये हमारे ब्रीदिंग के प्रोसेस को अफेक्ट कर दे। इसीलिए यहाँ पर सी शेप्ड कार्टिलेजिनस रिंग्स होते हैं इस तरह के। उनके नाम अभी आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, कुछ स्पेसिफिक नाम भी होते हैं उन कार्टिलेजिनस टिश्यूज़ के। तो उन सी शेप्ड रिंग्स के थ्रू क्या होता है कि हमारे जो विंड पाइप है वो आ, पूरी तरह से खुला रहता है, हम कह सकते हैं जब वो आ, विंड उसके अंदर प्रेजेंट नहीं होती है तब भी वो कोलैप्स नहीं करता है। ये रिंग फ्लेक्सिबिलिटी और ट्रेकिया को डिस्टेंडेड रखती है पूरी तरह से परमानेंटली हमेशा। उसके बाद है ब्रोंकाई। तो जब लंग्स के पास हमारा ट्रेकिया दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, उन दो पार्ट्स को ही ब्रोंकाई कहा जाता है। इसका आप सिंगुलर रख सकते हैं, ब्रोंकस कहा जाता है। रेस्पेक्टिव लंग्स में जाता है ये दोनों पाइप्स। यहाँ पर ये सेकेंडरी ब्रोंकाई और फिर टर्शरी ब्रोंकाई में ब्रेक डाउन करने लगते हैं। होता क्या है, यहाँ पर एक डायग्राम आप देख सकते हैं। तो इस तरह से ट्रेकिया पहले तो दो पार्ट में डिवाइड हुआ, फिर ये पार्ट्स और छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड होते चले जाते हैं। तो इस तरह से हमारा जो विंड, जो Respiratory System है अंदर लंग्स के, वो बनता है इस तरह से छोटे-छोटे डिविजन्स करते हुए। The cartilaginous rings as those present on trachea are also present on the smaller bronchi to keep them distended. जैसा हमने देखा, हमारा Respiratory System, हम अपने रेस्पिरेटरी पाइप्स को कोलैप्स होने नहीं दे सकते क्योंकि वो हमारे आगे के रेस्पिरेशन के प्रोसेस को अफेक्ट कर सकता है। Bronchioles are subsequent still finer tubes of tertiary bronchi which acquire diameter of about 1 millimeter. ये काफ़ी पतले पाइप्स होते हैं। आप 1 मिलीमीटर अपने स्केल पर देखिएगा तो आपको दिखेगा कि ये कितने नैरो होते हैं। तो ब्रोंक्यूल्स आपको याद रखना है कि जब ब्रोंकाई फर्दर डिवाइड करती है 3 4 5 बार, तब जो एकदम थिनेस्ट ट्यूब्स बनते हैं उन्हें ब्रोंक्यूल कहा जाता है। By repeated branching, the bronchioles ultimately end in a cluster of tiny chambers called air sacs or alveoli. Alveoli हम कह सकते हैं एक फंडामेंटल पार्ट है Respiratory System का। एल्वियोलाई के ही हम कह सकते हैं क्लस्टर को जोड़कर बनता है ये Respiratory System हमारा जो लंग्स के अंदर प्रेजेंट होता है। A network of blood capillaries surround the wall of each alveoli. The walls of alveoli are extremely thin and moist, thus allowing ga-, uh, gaseous diffusion through them. जैसा हम लोग जानते हैं डिफ्यूजन के लिए कुछ नेसेसरी कंडीशंस होती हैं। पहला, किसी भी सरफेस को डिफ्यूजन के लिए एप्ट बनाने के लिए, मतलब रेस्पिरेटरी एक्सचेंज होने के लिए गैसेस का उसके थ्रू तीन मेजर कंडीशंस हमें देखने को मिलती हैं। पहला कि वो थिन होनी चाहिए ताकि गैसेस पास कर सके उसके थ्रू। दूसरा कि वो इस तरह के ब्लड वेसल्स या फिर ट्यूब से सराउंडेड होनी चाहिए ताकि वो जो विंड्स या फिर जो गैसेस पास हो रही हैं उसके थ्रू वो कहीं पर पिकअप की जा सके और उसके बाद कहीं अगर दूसरी जगह में ले जाना है तो वहाँ ले जा सकें। और तीसरी कंडीशन है कि वो सरफेस वेट होनी चाहिए। ये कंडीशंस आप याद रखें क्योंकि कई बार क्या होता है एग्जाम में आपसे कोई स्किन का एग्जाम्पल देकर, हो सकता है कुछ इंसेक्ट्स में हम लोग जानते हैं स्किन के थ्रू होता है, तो वैसे एग्जाम्पल्स देकर भी आपको पूछा जाए कि अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई कर रही है ये स्किन की सरफेस या फिर किसी और सरफेस के बारे में भी, तो आपको याद रहे कि अगर ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो वहाँ पर रेस्पिरेटरी एक्सचेंज हो सकता है गैसेस का। आगे हम लोग बढ़ते हैं लंग्स का। जैसा हम लोग जानते हैं एल्वियोलाई को अगर स्प्रेड किया जाए तो वो काफ़ी बड़ा सरफेस एरिया प्रोवाइड कर देगी क्योंकि ये सर्कुलर स्फेरिकल शेप में प्रेजेंट होती हैं और इन सैक्स को अगर हम लोग स्प्रेड करेंगे अलग अलग करके तो ये काफ़ी बड़ा एरिया कवर कर सकती है। उसके बाद है प्रोटेक्टिव इनर लाइनिंग जो रेस्पिरेटरी पैसेज की होती है वो सीलिएटेड सीलिएटेड एपिथेलियम के थ्रू होती है। हमने पढ़ा है एपिथेलियल टिश्यूज़ के बारे में और वहाँ पर हमने देखा था कि सीलिएटेड एपिथेलियम में इस तरह से सीलिया निकला होता है सेल के बाहर और ये सीलिया हेल्प करता है ट्रैप करने में और मूवमेंट कराने में। यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से कि गॉबलेट सेल्स जहाँ पर म्यूकस बनता है और ये सीलिएटेड सेल जिससे सीलिया निकला हुआ होता है, तो इस तरह से बीच-बीच में गॉबलेट सेल्स प्रेजेंट होते हैं। इन गॉबलेट सेल से म्यूकस निकलता है और म्यूकस यहाँ पर आता है और सीलिएटेड सेल से इस तरह से सीलिया निकले हुए होते हैं और ये सीलिया म्यूकस का मूवमेंट और हार्मफुल पार्टिकल्स को ट्रैप करने के काम आते हैं। उसके बाद है during life time the cilia are constantly in motion driving any fluid जो कि म्यूकस होता है हमारे केस में और any particles that have come in with the air into the mouth. उसके बाद है द लंग्स. लंग्स स्पॉन्जी और इलास्टिक ऑर्गन्स होते हैं। यहाँ पर याद रखने वाली चीज़ क्या है कि जो मेम्ब्रेन लंग को सराउंड करती है वो होती है विसरल प्लूरा और पेराइटल प्लूरा। विसरल का मतलब जो अंदर की तरफ और पेराइटल का मतलब जो बाहर की तरफ कवरिंग होती है। डबल मेम्ब्रेन से ये कवर्ड होता है और उन दोनों मेम्ब्रेन्स के बीच में जो फ्लूइड भरा रहता है उसे प्लूरल फ्लूइड कहा जाता है। हमने देखा है कि हमारे कई सारे इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स, हार्ट में भी हमने देखा था कि हमारे कई सारे इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स दो या उससे कभी ज़्यादातर केसेस में दो मेम्ब्रेन से सराउंडेड होते हैं और दोनों मेम्ब्रेन्स के बीच में एक फ्लूइड भी प्रेजेंट होता है ताकि जो वो शॉक वगैरह लगे तो उसे वो अब्जॉर्ब कर सके। उसके बाद है लंग्स ऑक्यूपाई करती है थोरासिक कैविटी का एक मेजर पोर्शन, जो हमारी थोरासिक कैविटी होती है उसमें एक most of the portion lungs cover करके रखती है और इसे हम डायफ्राम के थ्रू अलग करते हैं एब्डोमिनल कैविटी से। उसके बाद है ब्लड सप्लाई कैसे होता है, तो राइट ऑरिकल्स डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लाती है लंग्स तक from the body into the right ventricle which in turn pumps it into the lungs through The main pulmonary artery, हमने इसके बारे में सर्कुलेटरी सिस्टम में थोड़ा पढ़ा है कि कैसे पल्मोनरी आर्टरी इकलौती आर्टरी है जो कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है और वो इस ब्लड को ले आती है लंग्स तक। फिर लंग्स से पल्मोनरी वेन जो कि इकलौती वेन है जो कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है हमारी बॉडी में, तो वो वेन वापस लेके आती है हार्ट तक और फिर वहाँ से हमारे अलग-अलग बॉडी पार्ट्स में जाता है। यहाँ पर मेन याद रखने वाली चीज़ ये है कि पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू ब्लड लंग्स तक आता है और पल्मोनरी वेन के थ्रू ब्लड लंग से जाते हैं। और यहाँ पर वो एक्सेप्शन भी आपको याद रखना है कि पल्मोनरी आर्टरी इकलौती आर्टरी है जो कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है और पल्मोनरी वेन इकलौती वेन है जो कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है। Veins arising from these capillaries, जैसा हम लोग जानते हैं कि कैपिलरीज, जैसा हमने ऊपर देखा भी था कि एल्वियोलाई को सराउंड करके रखती है कैपिलरीज और फिर ये कैपिलरीज जाके पल्मोनरी वेन में ज्वाइन हो जाती है। Branching of respiratory passages in the blood, यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं किस तरह से ब्लड सप्लाई होता है हमारे एल्वियोलाइज में, तो ये आप यहाँ से देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा डायग्राम यहाँ पर बना हुआ है। इस एल्वियोलाई के थ्रू बाहर की तरफ या ऑक्सीजन आता है, मतलब ब्लड में ऑक्सीजन पिकअप कर लेती है और जो कार्बन डाइऑक्साइड ब्लड में हाई होता है वो वापस एल्वियोलाई के अंदर चली जाती है। उसके बाद है ब्रीदिंग, जो कि हमारी रेस्पिरेटरी साइकिल है। यहाँ पर एक याद रखने वाली चीज़ ये है कि कार्बन डाइऑक्साइड ऐसा नहीं है कि हम जो इनहेल करते हैं उसमें प्रेजेंट नहीं होता। हमने पढ़ा है कि एटमॉस्फेयर में 0.03% के आसपास कार्बन डाइऑक्साइड होती है और वो कार्बन डाइऑक्साइड हम लोग इनहेल करते हैं। लेकिन जो हमारा ब्लड है जो कि फ्लो कर रहा है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जिसे कहते हैं, उसमें 4.3% के आसपास कार्बन डाइऑक्साइड होती है। तो वह ऐसा नहीं है कि वो भी ब्लड बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड रिच है, उस ब्लड में भी 4.3% ही होती है कार्बन डाइऑक्साइड, लेकिन क्योंकि वो ज़्यादा है बाहर के मतलब एटमॉस्फेरिक एयर के मुकाबले, इसीलिए हम उसे डीऑक्सीजनेटेड या फिर कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड बोलते हैं। हम जानते हैं कि most of the air 78% nitrogen होता है और नाइट्रोजन की अंदर और बाहर जो कॉन्सेंट्रेशन होती है वो सेम होती है। इसी कारण से नाइट्रोजन पास नहीं करता है, हमारे ब्लड के अंदर भी नहीं आता, हमारे ब्लड के बाहर भी नहीं जाता। अगला है रेस्पिरेटरी साइकिल। यहाँ पर सबसे पहला प्रोसेस है इंस्पिरेशन। इंस्पिरेशन में क्या होता है, हमारे लंग्स एक्सपैंड करते हैं और हमारे लंग्स को एक्सपैंड करने में हेल्प करता है डायफ्राम का फ्लैट हो जाना और रिब्स का बाहर की तरफ निकलना, जो कि प्रोट्रूड करना। यह हम लोग देख सकते हैं रिब्स आउटवर्ड मूव करती हैं क्योंकि एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल कॉन्ट्रैक्ट करती हैं और चेस्ट की कैविटी बड़ी हो जाती है। इसके कारण क्या होता है कि लंग्स को ज़्यादा जगह मिलता है और वो एक्सपैंड करके एयर को अंदर ले लेता है। हम लोग जानते हैं कि अगर हम वॉल्यूम बढ़ा दें तो प्रेशर कम हो जाएगा और इसके साथ ही हमें पता है कि हाई प्रेशर रीजन से लो प्रेशर रीजन की तरफ हवा जाती है। यही होता है यहाँ पर कि हम अपने चेस्ट कैविटी का वॉल्यूम बढ़ाकर लंग्स की वॉल्यूम बढ़ा देते हैं। इसके कारण लंग्स के अंदर प्रेशर कम हो जाता है और जो हवा बाहर होती है उसका प्रेशर ज़्यादा होने के कारण वो हमारे बॉडी के अंदर चली जाती है। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर आपने देखा कि कैसे डायफ्राम फ्लैटन हो जाता है और जो एक्सपिरेशन का प्रोसेस होता है इसमें क्या होता है, डायफ्राम वापस एक लंप की तरह अंदर चला जाता है और हमारे रिब्स अंदर की तरफ वापस चले जाते हैं। इसके कारण क्या होता है, हमारी लंग्स की वॉल्यूम कम हो जाती है। फिर से वॉल्यूम कम होने के कारण प्रेशर बढ़ गया, हमारे अंदर के हमारे लंग्स के अंदर का प्रेशर बाहर के प्रेशर से ज़्यादा हो गया और हवा वापस बाहर आ गई। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि कैसे हमारे बॉडी के अंदर इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन होती है ब्रीदिंग के टाइम। डोम लाइक आउटलाइन, जैसा मैंने आपको बताया, वापस एक इस तरह का स्ट्रक्चर बना देती है डायफ्राम। इसके कारण लंग्स ऊपर की तरफ पुश हो जाते हैं और हमारे रिब्स अंदर चले जाते हैं, जिसके कारण हमारे लंग्स कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं। यहाँ पर आप हर पार्ट क्या मतलब कैसा बिहेवियर शो करता है इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन के दौरान, ये चीज़ आप देख सकते हैं। उसके बाद है कंट्रोल ऑफ ब्रीदिंग मूवमेंट। तो हमारे ब्रीदिंग मूवमेंट को कंट्रोल करता है एक Respiratory System जो सेंटर जो कि मेड्यूला ऑब्लोंगेटा में प्रेजेंट होता है। हमने पढ़ा था नर्वस सिस्टम वाले चैप्टर में कि कैसे मेडुला ऑब्लोंगेटा इन चीज़ों को जो कि इनवॉलेंट्री होती हैं इन चीज़ों को कंट्रोल करता है। तो यहाँ भी रेस्पिरेटरी सेंटर मेडुला ऑब्लोंगेटा में प्रेजेंट होता है, ये चीज़ याद रखने वाली है। उसके बाद this centre is stimulated by the carbon dioxide content of the blood. जैसा मैंने आपको बताया एक्सपिरेशन के टाइम जो हमारा ब्लड होता है या फिर जिसे हम कार्बन डाइऑक्साइड रिच या फिर जिसे हम डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहते हैं, उसमें 4.2% के आसपास हो जाता है कार्बन डाइऑक्साइड का कंटेंट और ये बाहर की हवा से काफ़ी ज़्यादा है और ये ही स्टिम्युलेट स्टिम्युलेट करता है हमारे मेडुला ऑब्लोंगेटा के रेस्पिरेटरी सेंटर को एक्सपिरेशन करने के लिए। सिमिलरली जब कार्बन डाइऑक्साइड का कंटेंट कम होता है ब्लड में तो वहाँ पर हम लोग देखते हैं इंस्पिरेशन के लिए वहाँ पर हम कह सकते हैं कि वो स्टिमुलेट करता है हमारे मेडुला ऑब्लोंगेटा के रेस्पिरेटरी सेंटर को। उसके बाद है फास्टर ब्रीदिंग होती है जब भी हमारे बॉडी में कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाता है। और ये चीज़ आप देखेंगे भी अगर आप रनिंग करने लगें या फिर आप कोई फिजिकल एक्सरसाइज करने लगें तो वहाँ पर हमारी ब्रीदिंग काफ़ी तेज़ हो जाती है, क्योंकि जो रेस्पिरेशन का प्रोसेस होता है वो तेज़ होने लगता है हमारे सेल्स के अंदर, क्योंकि हमें ज़्यादा एनर्जी चाहिए होती है उस समय। यहीं पर अगर हमारी ब्रीदिंग इनफ फास्ट नहीं रही तो वहाँ पर क्या होता है कि हमारे बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। उस ऑक्सीजन की कमी को पूरा करने के लिए या फिर उस ऑक्सीजन की कमी को हटाकर एक दूसरा प्रोसेस जो कि हमने ऊपर पढ़ा एनारोबिक रेस्पिरेशन होने लगता है और वहाँ पर लैक्टिक एसिड का प्रोडक्शन हो जाता है। इसी लैक्टिक एसिड के कारण क्रैम्प्स आने लगते हैं हमारी बॉडी में और फिर हमें बाद में ऑक्सीजन का इंटेक करके इस लैक्टिक एसिड को हटाना होता है जो कि ऑक्सीजन डेट का काम करता है।
आगे हम लोग बढ़ते हैं कैपेसिटीज ऑफ द लंग्स। ये चीज़ याद रखने वाली है क्योंकि लास्ट ईयर भी इससे एक डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया था, तो ये चीज़ आप याद रखें तो बेहतर है। सबसे पहला कि टाइडल वॉल्यूम क्या होता है। Tidal volume air breathe in और आउट नॉर्मल कंडीशन में, जो हम नॉर्मल ब्रीदिंग करते हैं उसमें जो टाइडल, उसमें जो भी हवा अंदर या बाहर जाती है उसे टाइडल वॉल्यूम कहते हैं और ये 500 ml के बराबर होती है। उसके बाद है dead air space. Some tidal air is left in the respiratory passage such as trachea, bronchi, where no diffusion of gases can occur. जो हम हवा अंदर लेते हैं तो वो चीज़ हमारे अलग अलग नेज़ल पैसेज या फिर ट्रेकिया वगैरह में भी स्टोर हो जाती है जहाँ पर डिफ्यूजन नहीं होता। हम लोग जानते हैं कि डिफ्यूजन होने के लिए कौन से तीन कंडीशंस चाहिए और वो तीन कंडीशंस यहाँ हमारे रेस्पिरेटरी पैसेज में नहीं होते, जिसके कारण ये वॉल्यूम अराउंड 150 ml एक डेड एयर स्पेस बना देता है। उसके बाद एल्वियोलर एयर जो कि एयर सैक्स में प्रेजेंट होता है वो 350 ml के बराबर होता है। तो आप देख सकते हैं इन दोनों को ऐड करके हमें 500 ml मिलता है। तो इस 500 ml को कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है हमारे बॉडी के अंदर वो भी आप यहाँ से समझ सकते हैं। उसके बाद है inspiratory reserve volume, air that can be forcibly drawn over and above the tidal volume. आप कभी ज़ोर से सांस लेने की कोशिश करें तो आप देखेंगे कि कुछ और हवा भी, मतलब आप नॉर्मल ब्रीदिंग कर रहे हैं और फिर आप करके एक लंबी सांस अंदर लेते हैं तो वहाँ पर आप अराउंड 3000 ml एयर को अंदर ले सकते हैं अगर आप ऊपर से टाइडल वॉल्यूम के ऊपर फोर्सिबली रेस्पिरेट करने की, इंस्पिरेट करने की कोशिश करें तो उसे ही इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कहा जाता है। उसके बाद है इंस्पिरेटरी कैपेसिटी जो कि टोटल वॉल्यूम है जितना हम लोग नॉर्मल एक्सपिरेशन के बाद रख सकते हैं एक नॉर्म एक इंसान के अंदर, वो 3500 ml है। तो हम लोग ऊपर से समझ सकते हैं कि 3000 ml हम एक्स्ट्रा ले सकते हैं, 500 ml हम नॉर्मली ले सकते हैं। तो यहाँ पर टोटल जब उन्हें ऐड कर दिया जाए तो हमें 3500 ml मिलता है। उसके बाद है एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। आप कोशिश करें अगर तो आप बहुत फोर्सिबली एक्सपिरेट भी कर सकते हैं, जैसे तो इस तरह से जब आप एक्सपिरेट करते हैं तो उसे एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कहा जाता है, जो कि नॉर्मल एक्सपिरेशन के बाद फोर्सिबली एक्सपिरेट किया जाए। ये अराउंड 1000 ml होता है। और वाइटल कैपेसिटी, ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है क्योंकि इससे क्वेश्चंस आए हैं कई बार। Vital capacity, the volume of air that can be taken in and expelled out by maximum inspiration and expiration. ये आप इस तरह से समझ सकते हैं कि 3000 हमारी रिजर्व इंस्पिरेटरी कैपेसिटी थी, 1000 ml हमारी रिजर्व एक्सपिरेटरी कैपेसिटी थी और 500 ml हमारा जो ऊपर का वॉल्यूम था नॉर्मल टाइडल वॉल्यूम, वो तीनों को जब हम लोग ऐड करेंगे तो हमें मिलता है ये 4500 ml।
रेसिडुअल वॉल्यूम क्या होता है कि some air is always left in the lungs even after forcibly breathing out. हम कितना भी एक्सपिरेट कर लें, मतलब बहुत ज़ोर से भी अगर हम एक्सपिरेट करने की कोशिश करें तो कुछ अमाउंट ऑफ एयर बच जाता है हमारे एल्वियोलाई में, हमारे लंग्स के अंदर। उसे ही रेसिडुअल वॉल्यूम कहा जाता है और इस एयर को हम लोग नहीं निकाल सकते जब तक ऑफकोर्स हम लोग अगर वैक्यूम क्लीनर लगाकर खींच ले पूरी एयर को और वैक्यूम बना दें अंदर, तब तक ये चीज़ नहीं की जा सकती। और ये हमारे एल्वियोलाई के सैक्स जो होते हैं उन्हें अपराइट रखने में भी हेल्प करता है। इसे 1500 ml कहा जाता है और ये टोटल लंग कैपेसिटी में ऐड होता है। टोटल लंग कैपेसिटी हम लोग देख सकते हैं इस 4500 और इस 1500 को अगर हम लोग जोड़ेंगे तो हमें मिल जाएगा 6000 ml के बराबर होता है। यहाँ पर एक डायग्राम दिया गया है इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन को एक्सप्लेन करते हुए। ये चीज़ें हमने ऊपर भी डिस्कस की, आप एक बार बस इस डायग्राम को देख लें कि किस तरह से हमारे अलग अलग वॉल्यूम अफेक्ट होते हैं रेस्पिरेशन के टाइम। उसके बाद है inspired air versus expired air. The air inside the lungs is never replaced completely. जैसा हमने ऊपर देखा कि कुछ रेसिडुअल वॉल्यूम हमेशा बच जाता है। क्वालिटी वाइज हमारे एक्सपायर्ड एयर में कम ऑक्सीजन होती है, ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड होती है, ज़्यादा वाटर वेपर होता है। आप कभी अगर मिरर के सामने या ग्लास के सामने ऐसे फूंकने की कोशिश करेंगे तो आप देखेंगे वहाँ पर मॉइस्चर जमा हो जाता है। ये इसीलिए होता है क्योंकि हमारी जो एक्सपायर्ड एयर है उसमें वाटर वेपर की क्वांटिटी ज़्यादा होती है। इसके साथ ही ये थोड़ा वार्मर होता है। आप ये भी देख सकते हैं कि अगर ठंड के मौसम में आप आ, किसी आ, बाहर एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में जाकर फूंकने की कोशिश करेंगे तो आपके आ, सामने फेस के सामने एक धुंध टाइप की बन जाती है। ये इसीलिए होता है क्योंकि आपकी जो अंदर से एयर निकल रही है वो वार्मर होती है और वो बाहर आकर जब अचानक से कूल हो जाती है तो वहाँ पर हमें ये चीज़ देखने को मिलती है। इसके साथ ही उसमें वाटर वेपर ज़्यादा होता है तो वो चीज़ भी हमें वहाँ पर हम कह सकते हैं इंस्टेंट क्लाउड फॉर्मेशन टाइप का चीज़ हो जाता है। उसके बाद कुछ बैक्टीरिया भी प्रेजेंट होता है हमारे एक्सपायर्ड एयर में। जैसा हम लोग जानते हैं कि इसीलिए हमें आ, कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट होने के कारण हमारे एक्सपायर्ड एयर में हमें कहा जाता है कि हमें मास्क पहनना चाहिए जब भी हम किसी डिजीज़ से गुजर रहे हों। और ये चीज़ अभी के पैंडमिक वाले सिचुएशन में और भी उभर कर आई है कि हमें हमेशा एक मास्क का यूज़ करना चाहिए क्योंकि हमारे एक्सपायर्ड एयर में कुछ ना कुछ ऑर्गेनिजम्स, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, बैक्टीरिया हो या वायरस हो, वो सारी चीज़ें प्रेजेंट होती ही हैं एनी टाइम। उसके बाद यहाँ पर जैसा मैंने आपको शुरू में बताया था, एक्सपायर्ड एयर में 4% कार्बन डाइऑक्साइड होता है। नाइट्रोजन की क्वांटिटी ऑलमोस्ट सेम होती है, थोड़ा बहुत चेंज होता है, लेकिन नाइट्रोजन अनयूज्ड रहता है क्योंकि हमारे अंदर ब्लड के अंदर और ब्लड के बाहर इसकी क्वांटिटी सेम रहती है। कार्बन डाइऑक्साइड की कंटेंट बढ़ती है क्योंकि ये एल्वियोलर सरफेस से रिलीज होती है और ऑक्सीजन की क्वांटिटी कम होती है क्योंकि यह अब्जॉर्ब हो जाती है एल्वियोलर सरफेस में। वाटर वेपर, इवापोरेशन और वाटर फ्रॉम रेस्पिरेटरी पैसेजेस, जैसा हम लोग जानते हैं हमारे एयर को हम मॉइस्ट करते हैं काफ़ी ज़्यादा हमारे लंग्स के प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए, और वहीं पर इवापोरेशन होती है जब हमारे वाटर की, तो वहाँ पर हमारा वाटर वेपर का कंटेंट बढ़ जाता है। डस्ट पार्टिकल्स जनरली प्रेजेंट होते हैं, बाहर आते वक्त ये नहीं होते क्योंकि म्यूकस मेम्ब्रेन में ये चीज़ों को कैच कर लिया जाता है और नेज़ल पैसेज में जो आ, सीलिया होते हैं या फिर हेयर्स होते हैं उनके थ्रू भी इन्हें पकड़ लिया जाता है। उसके बाद बाहर का टेम्परेचर वेरिएबल होता है, लेकिन जब अंदर से हम लोग एक्सपायर करते हैं एयर को तो वहाँ पर एक कांस्टेंट टेम्परेचर जो हमारे बॉडी टेम्परेचर के आसपास होता है वो टेम्परेचर मेंटेन करके ही एक्सपायर किया जाता है, क्योंकि वो इतने देर तक हमारे बॉडी के अंदर प्रेजेंट होता है, इसीलिए उसका टेम्परेचर हमारे बॉडी के टेम्परेचर के बराबर हो जाता है। उसके बाद है इफेक्ट ऑफ एल्टीट्यूड क्या होता है, तो वहाँ पर दो कंडीशंस हमें देखने को मिलती हैं रेस्पिरेशन से रिलेटेड, हाइपोक्सिया और एस्फिक्सिएशन। इसके अलावा कुछ और डिजीजेज हैं जिसके बारे में हम लोग थोड़ा बाद में बात करेंगे। आ, होता क्या है, एक डिजीज़ का नाम है एस्बेस्टोसिस। ये आपको खासा याद रखने की ज़रूरत इसीलिए है क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस कई बार NTSE Stage 2 वगैरह में भी पूछे गए हैं और KVPY में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो इसके नाम से ही आप समझ सकते हैं। एस्बेस्टोसिस होता क्या है कि जब वर्कर्स एस्बेस्टस की प्रेजेंट में बहुत ज़्यादा रेस्पिरेशन करते हैं, मतलब अगर वो एस्बेस्टस का बोझ होते हैं या फिर एस्बेस्टस वाली जगह पर काम करते हैं, तो कुछ एस्बेस्टस के पार्टिकल्स उनके अंदर, उनके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में चले जाते हैं और इसके कारण उनका रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट थोड़ा डैमेज हो सकता है। इसे मैन मेड डिजीज़ कहा जा सकता है और इसीलिए इसे एस्बेस्टोसिस का नाम दिया जाता है। यहाँ हम लोग देखें हाइपोक्सिया और एस्फिक्सिएशन के बारे में, तो हाइपोक्सिया एक डेफिशिएंसी है ऑक्सीजन की जो कि टिश्यूज़ में पहुंच रही है। होता क्या है कि ये लॉन्ग आवर्स तक अगर हम लोग किसी क्राउडेड रूम जहाँ पर वेंटिलेशन नहीं है वहाँ बैठें तो ये हमें देखने को मिलता है। ये हाई एल्टीट्यूड में भी देखा जाता है। अगर आपने केमिस्ट्री में इस चीज़ को पढ़ा है तो आपको पता है कि हायर एल्टीट्यूड्स पर ऑक्सीजन का परसेंटेज कम होता है as compare to lower altitudes. इसी के कारण क्या होता है कि ऊपर के तरफ हमारे बॉडी में इनफ ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाता और उसके कारण ये कंडीशन हमें देखने को मिलती है। इसके साथ ही एस्फिक्सिएशन में क्या होता है कि हमारे ब्लड ज़्यादा वेनस हो जाता है, मतलब इसमें कार्बन डाइऑक्साइड की कंटेंट बढ़ जाती है और ऑक्सीजन सप्लाई की ऑक्सीजन सप्लाई कम होने के कारण ही मेजरली ये देखने को मिलता है। ये कई सारे कॉजेज से हो सकता है, जैसे स्ट्रैंगुलेशन, ड्राउनिंग या कोई ऑब्स्ट्रक्शन अगर आ जाए रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर। Death follows if cause is not removed quickly और आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन यहाँ हेल्प करती है। आपने देखा होगा अगर कोई आदमी या फिर कोई पर्सन डूब जाता है तो उसे आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन दी जाती है जैसे ही उसे बाहर निकाला जाता है पानी से। तो इसके साथ ही उसके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से पानी निकालने की भी कोशिश की जाती है। तो बस यही है कॉज ऑफ ऑब्स्ट्रक्शन को हटाना, मतलब इसका जो कॉज हो रहा है उसको हटाना। और अगर ज़्यादा देर तक कोई ड्राउन कर जाता है तो उसकी डेथ भी हो सकती है क्योंकि उसके बॉडी में कार्बन डाइऑक्साइड की कंटेंट काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है।
उसके बाद है कुछ एक्सपेरिमेंट जो कि ब्रीदिंग से रिलेटेड हैं। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, आप जानते ही हैं कि अगर हम ऑक्सीजन को हटा देंगे तो ब्रीदिंग नहीं हो पाती है। ये सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं एक बार, वैसे इनसे क्वेश्चंस आने के चांसेस नहीं हैं। तो इसी के साथ ये चैप्टर ख़त्म हुआ। यहाँ पर आप डिफरेंसेस देख सकते हैं प्लांट और एनिमल रेस्पिरेशन के बीच में। ये चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आप एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग लेने के लिए कि प्लांट्स और एनिमल्स के बीच में आखिर डिफरेंस क्या होते हैं, ये चीज़ आप देख सकते हैं। तो इसी के साथ ये चैप्टर खत्म हुआ। Thank you.